पीजेपी की सरकार ने असंग ठिद अर्ध्यवस्ता पर आकरमन किया है और आपको गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है 2008 में जबर्दस्त आर्थिक तुफान है पूरी दुनिया में अमरीका में जापान में यॉरॉप में चाइना में सब जगे आया अमरीका के बैंक गिर गए कंपनिया बंद हो गई एक के बाद एक कंपनी के लाइन लग बंद हो गई यॉरॉप के बैंक गिरे मगर हिंदुस्तान को कुछ नहीं हो यूपिय के सरकार थी प्रधान मंतरी जी के पास गया और मैंने उनसे पूछा मनमौन सिंग जी बताईए तो ये समझना होगा कि हिंदुस्तान में दो अर्ध्विवस्ता हैं पहली असंगठित अर्ध्विवस्ता और दूसरी संगठित अर्ध्विवस्ता संगठित अर्ध्विवस्ता में बड़ी कंपनिया नाम आप जानते हो असंगठित अर्ध्विवस्ता में किसान, मज़ू छोटे दुकानदार middle-sized companies जिस दिन तक हिंदुस्तान का असंगठित system मजबूत है उस दिन तक हिंदुस्तान को कोई भी आर्थिक तुफान छो नहीं समते अब आज के दिन आते हैं पिछले 6 साल से BGP की सरकार ने असंगठित अर्ध्यवस्ता पर आकरमन किया है तीन बड़े उधारन तुम्हें आपको अभी दे देता हूँ नोट बंदी गलत GSD और lockdown आप ये मत सोचिए कि lockdown के पीछे सोच नहीं थी ये मत सोचिए कि गलती से आखरी मिनिट पे lockdown कर दिया गया है इन तीनों का लक्ष हमारी informal सेक्टर को खतम करने का है प्रदान मंत्री जी को अगर सरकार चलानी है मीडिया की जरूरत है मार्केटिंग की जरूरत है मीडिया और मार्केटिंग 15-20 लोग करते है इन फॉर्मल सेक्टर में पैसा है लाकों करोड रुपे जिसको ये लोग छून ही सकते हैं इसको ये लोग तोड़ना चाहते है पैसा लेना चाहते है इसका नतीज़ा आएगा नतीज़ा ये होगा कि हिंदुस्तान रोजगार पैदा नहीं कर पाएगा क्यूं? क्योंकि इन फॉर्मल सेक्टर नप्पे प्रतिश्चत से ज़ादा रोजगार देता है खतम हो गया नच्ट हो गया उस दिन हिंदुस्तान रोजगार पैदा नहीं कर पाएगा आप ही इस देश को चलाते हो आप ही इस देश को आगे ली जाते हो और आपके खिलाफ साजिश हो रही है आपको ठगा जा रहा है और आपको गुलाम बनाने के कोशिश की जारी है हमें इस आकरमन को पहचानना पड़ेगा और पूरे देश को मिलकर इसके खिलाफ लड़ना पड़ेगा